नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम का उप्योग बहुत प्रकार के तवचा रोगों में किया जाता है जैसे तवचा पर कोई एलर्जी होने पर, तवचा पर बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर, तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर दाद या कोई फंगल इंफेक्शन होने पर, दर्मेटाइटिस होने पर, सोराइसिस होने पर और एक्जिमा होने पर क्लोबा सूजन व तवचा में रेडनेस होना आधी लक्षन डर्मेटाइटिस, सोराइसिस और एक्जिमा होने पर हो सकते हैं। क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम तवचा में जलन, खुजली, सूजन और तवचा में रेडनेस को भी ठीक करती है। अब हम डिसकस करेंगे की क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को कैसे लगाना रेक्मेंडेड होता है। क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम की वज़़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम की वज़़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। त्वचा के रंग में बदलाव होना, त्वचा पर बालों की ग्रोथ अधिक होना और त्वचा का लाल होना आधी साइड इफेक्स क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम की वज़़से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को आख और मुँ के किनारों के पास लगाना रेक्मेंडेड नहीं होता है. इसलिए Clobite GM Gold Cream को आख और मुँख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए Clobite GM Gold Cream को लगातार चार सपता से अधिक लगाना recommended नहीं होता है क्योगी लमबे समय तक लगातार Clobite GM Gold Cream का उपयोग करने की वज़ा से Side Effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है क्लोबाइट GM गोल्ड क्रीम को लगाने के बाद कम से कम एक घंटे तक किसी अन्य दूसरी दवा या क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। देटा अवेलेबल नहीं है कि क्लोबाइट GM गोल्ड क्रीम स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोबाइट GM गोल्ड क्रीम को ना लगाने की ही सलाह देते हैं। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्लोबाइट जीएम गोल्ड क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सक तिहें.